दोस्तों, आज की इस वीडियो में जीवराज मर्डर की पूरी स्टोरी बताऊंगा और इस मर्डर पर डॉक्टर किरोड़ीलाल का क्या बयान आया है, वीडियो पूरी देखें। तो दोस्तों, मैं शुरू से बताता हूँ क्या क्या हुआ था और डॉक्टर किरोड़ीलाल ने क्या कहा है, वो वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, वीडियो को पूरी देखें। दौसा निवासी छतरी वाली ढाणी निवासी युवक जीवराम उर्फ जीवा भाई कमलेश बागपुर के बीच काफ़ी दिनों से गैंगवार चल रहा था, जैसे कि आपको पता होगा। कई बार दोनों गुटों के बीच झगड़ा हुआ और दोनों गुट जब भी झगड़ा होता था तो एक दूसरे की वीडियो वायरल करते थे, जिससे कि उनका वर्चस्व बना रहे। पुलिस के अनुसार 22 जुलाई को षड्यंत्र रचकर जीवराज को जन्मदिन पार्टी में बुलाया गया और अशोक होटल में जन्मदिन पार्टी मनाई। उसके बाद रात 11 बजे बनियाना तक घूमने के लिए बोला और जीवराज को बनियाना पुलिया के नीचे ले गए। पुलिया के नीचे ले जाकर वो एक बंद गाड़ी में लेकर गए थे, दो दस बारह मिनट में पहुँचे। उसके बाद जब वहाँ पुलिया के नीचे गए तो कमलेश पाडावाला अपनी टीम के साथ तैयार था और जीवराज के जाते ही लाठी, सरियों आदि से वार किया और घायल अवस्था में वहीं छोड़ कर चले गए। फिर उसे जयपुर हॉस्पिटल ले जाया गया और ले जाकर उसे भर्ती कराया गया, तो वो थोड़ी देर बाद ही ख़त्म हो गए। तो दोस्तों, इस के बीच में सबसे बड़ी और देखने के लिए जो आती है वो यह है कि पुलिस की सबसे बड़ी कमजोरी, क्योंकि जब भी दोनों गुटों के बीच में झगड़ा होता था तो दोनों गुट एक दूसरे की वीडियो वायरल करते थे पिटाई करके, लेकिन पुलिस ने उसके खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं की, जिस कारण ये दोनों गुट एक दूसरों एक दूसरे की वीडियो वायरल करते थे। पुलिस ने इसकी जुलाई में इसकी जांच में छः टीम तैयार की हैं जो जांच कर रही है और 25 जुलाई को जीवराज ढाणी निवासी लोगों ने धरना प्रदर्शन किया और हत्यारों को जल्दी से जल्दी पकड़ने की मांग की। तो दोस्तों, इन दोनों गुटों के बीच में काफ़ी दिनों से गैंगवार चल रहा था और इसी गैंगवार के कारण
भाई जीवराज की हत्या हो गई।